So hello guys, welcome back to another video, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक ऐसा कंटेंट लेके आया हूँ, वैसे टाइटल थंबनेल में ऑलरेडी आपने देख लिया है तो ज़्यादा सस्पेंस भी नहीं क्रिएट कर सकते हम यूट्यूबर, लेकिन फिर भी बाइक के बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा कि इंडिया में बहुत ही ज़्यादा रेयर बाइक है, बहुत ही कम है और जो है उनकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा हाई है बिकॉज़ इंडिया में अभी ये डिसकंटिन्यू है, आ नहीं रही है, इसी वजह से इसके प्राइसेस भी बढ़े हुए हैं और डिमांड भी बहुत हाई है बिकॉज ऑफ इट्स परफॉर्मेंस। तो सबसे पहले आपको इसका लुक दिखाते हैं, मेरे जस्ट पीछे खड़ी हुई है, देख रहे हो भाई, Honda की एक ऐसी बाइक जो सबकी सबकी चहीती है। जो भी लोग इसकी पावर से वाकिफ़ हैं इसके बारे में उनको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। और आज मैं इस बाइक का रिव्यू करने वाला हूं आपके लिए और आपको बताने वाला हूं बाइक चलने में कैसी है, बिकॉज़ अपन फर्स्ट टाइम लाइफ में, लाइफ मतलब इंटायर लाइफ में पहली बार हम C B R triple R चलाने वाले हैं। सो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारे पास है इस टाइम Honda की H R C triple R, समझ रहे हो, और ये है अपने गोल्डी भाई की, दिल्ली में रहते हैं और अभी अभी उन्होंने नई ये मंगाई है। और जैसे ही मंगाई उन्होंने मेरे को कॉल किया कि सूरज भाई अगर आपको ये बाइक चला के देखनी है तो आ जाओ फटाफट दिल्ली, बिकॉज़ एक ऐसी बाइक आ चुकी है अपने पास जिसके आप दीवाने हो। और जैसे ही उन्होंने इस बाइक का नाम लिया, अपन तुरंत फ़्लाइट में बैठे, फ़्लाइट बुक मारी और फटाफट आ गए दिल्ली इस बाइक को चलाने के लिए। तो आप समझ सकते हो कि मेरी क्यूरियोसिटी कितनी ज़्यादा है इस बाइक के लिए। इस बाइक को अभी तक मैंने कभी भी राइड नहीं किया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मन था इसको राइड करने का। और इसकी पावर ऐसी है कि क्या ही बताऊँ गाइस। मतलब लुक देखो यहाँ पे, यहाँ पे डिस्प्ले, ये Honda की ब्रांडिंग, सामने से इसका लुक देखो क्या लगती है यार, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और ख़तरनाक। हालांकि अगर बल्क के रूप में देखें तो उतनी ज़्यादा बल्कि नहीं दिखती है ये किसी एंगल से, बट जो पावर है वो एक नंबर है भाई, कोई बीट ही नहीं कर सकता। और ये बाइक मुझे लगता है अभी तक मैंने वैसे राइड नहीं करी है, लेकिन राइड करने के बाद ज़रूर ये कह सकूँगा कि ये एक ऐसी बाइक है जो अपनी S thousand R R के भी चीथड़े उड़ा सकती है। सो, सबसे पहले आप इसकी सारी चीज़ें देख लो, दाएँ बाएँ लुक सारा, स्प्लिट सीट्स, पीछे से इसका लुक, और इस टाइम इसमें जो एग्जॉस्ट लगा हुआ है एस सी प्रोजेक्ट, ये भी आप देख लो, क्या बात है। टाइटेनियम का कलर यहाँ पे आप देख सकते हो। और इस बाइक में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो दूसरी बाइक से टोटली डिफरेंट हैं, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने पहली बार किसी बाइक में देखी है, इंटायर लाइफ में पहली बार देखी है। सबसे पहले हम आपको इसकी चाबी दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी वायरलेस की है ये, और ये चाबी मिली हुई है। हालांकि इसमें आपको की भी मिल जाती है, बट ये की जो है वो टैंक खोलने के या पीछे ये खोलने के काम आती है। बाकी स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इस चाबी को अपनी पॉकेट में डाल के रखना है ऐसे करके मस्त। और यहाँ पे साइड में इसका स्विच दिया हुआ है, देख सकते हैं आप, पुश इग्निशन। तो जैसे ही हम इसको पुश करेंगे, यहाँ पे इसकी डिस्प्ले में CBR लिख के आएगा। और ये देखिए कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिल जाता है।
अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब इतने इलेक्ट्रॉनिक्स हैं भर भर के दिए हुए हैं कि क्या ही बताऊं मैं आपको। इसमें आपको स्लीपर क्लच मिलता है, व्हीली कंट्रोल मिलता है, लॉन्च कंट्रोल मिलता है, यहाँ तक कि टॉर्क कंट्रोल भी मिल जाता है, इंजन ब्रेकिंग मिल जाती है। ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, मतलब व्हीली का एंगल सेट कर सकते हो आप इससे। बाकी यहाँ पे आप देखिए कुछ स्विचेज़ हैं। पहला मोड है, ये ऊपर नीचे जाने के लिए, ये दाएं बाएं नेविगेट करने के लिए। उसके नीचे यहाँ पे दिया हुआ है इंडिकेटर का स्विच, और फिर आता है हज़ार्ड फ्लैशर। यहाँ पे अगर आप देखें तो हॉर्न का स्विच मिसिंग नहीं है, यहाँ पे हॉर्न का स्विच भी दिया हुआ है। मुझे लगा हॉर्न का स्विच जनरली यहाँ होता है तो दिखा नहीं मुझे। बाकी मोड है यहाँ पे, और यहाँ पे पास के लिए लाइट है। इधर इंजन को स्टार्ट करने के लिए है और कोई स्विच इधर नहीं दिया हुआ है। बाकी अगर डैम्पर की बात करें गाइस तो इस बाइक में डैम्पर आपको नीचे मिल जाता है जो कि इलेक्ट्रॉनिक है। यहाँ पे आप देख सकते हो जनरली थाउजेंड सीसी में ऊपर डैम्पर मिलता है, लेकिन इसमें आपको नीचे मिलता है like S thousand R R. So guys modes की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे मोड का स्विच है, जैसे ही हम इसे प्रेस करेंगे यहाँ पे मोड देखिए आप वन लगा हुआ है, मोड टू हो गया, मोड थ्री हो गया। अब वन मोड में बात करते हैं, यहाँ पे कुछ P है, T है, W है, E B है, मतलब इतनी सारी चीज़ें किसी डिस्प्ले में मैं पहली बार देख रहा हूँ। P for power, T for torque, E W for wheelie control, E for engine braking. तो सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, कितनी पावर चाहिए, कितना टॉर्क चाहिए, व्हीली कंट्रोल कितने लेवल पे हो और इंजन ब्रेकिंग कितने लेवल पे हो, सब यहीं से सेट कर सकते हो। ठीक है, मोड वन में ये सेट है। अब मोड दबाएंगे, सारे मोड्स अपने हिसाब से आप एडजस्ट भी कर सकते हो। तो ये देखिए, बाकी ए बी एस के भी लेवल हैं, इस टाइम लेवल टू पे है। तो ये सारी चीज़ें हैं इस बाइक में। अब ये नीचे ऊपर नेविगेट करेंगे तो ये देखिए यहाँ से वन हो गया, व्हीली कंट्रोल टू हो गया, व्हीली कंट्रोल थ्री हो गया, और वो चीज़ यहाँ भी मेंशन होती रहेगी जो यहाँ पे चेंज हो रही होगी। नेविगेट करते हैं हम, और ये बाइक जो है ये देखिए grip angle, date, instrument console, kilometre per litre, ये माइलेज भी यहाँ दिखाता रहता है आपको। उसके बाद कई सारी चीज़ें हैं गाइज इसमें। फाड़ मशीन है भाई, कुल मिला के इतना जान लो कि बहुत ही ज़्यादा तगड़ी मशीन है। सो गाइज इसको ऑन तो कर दिया, लेकिन अगर हमें इस बाइक को ऑफ करना है तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि इसको ऑफ करेंगे। तो इग्निशन का ये जो स्विच है इसको ऐसे घुमाएंगे और एक बार और घुमाना पड़ेगा हमें इसे। उसके बाद यहाँ पे दो बार मतलब कंटिन्यू दबाना है, उसके बाद ये Honda लिख के आएगा और ये बंद हो जाएगी। लॉक करने के लिए स्टीयरिंग इधर करके एक बार फिर से आप उसको घुमाएंगे और फिर क्या होगा कि आपका स्टीयरिंग भी लॉक हो जाएगा। मतलब की का कोई काम ही नहीं है, यहाँ पे सारा काम कीलेस होने वाला है। अब सबसे पहले इसकी पावर की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको थाउजेंड सीसी का इंजन मिलता है। एक हज़ार सीसी में भाई साहब ये जो परफॉर्म करती है एकदम फाड़, दो सौ पंद्रह बी एच पी की पावर मिलती है, एक सौ तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। अगर दूसरी बाइक से कंपेयर करें तो इतना टॉर्क तो मिल जाता है, लेकिन इतनी पावर नहीं मिलती है आपको किसी और बाइक में। बट इसमें आपको दो सौ अट्ठारह पी एस और दो सौ उसी को आप कन्वर्ट करोगे तो 215 हॉर्स पावर आपको मिलने वाली है। बाकी ब्रेक्स कैलिपर तो आप देख सकते हो निफिन के हैं, जैसा कि अपनी BMW पे हैं, बट शोवा के सस्पेंशन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। दोनों सस्पेंशन आपको शोवा के मिलते हैं। ये तो आफ्टर मार्केट नहीं है, ये स्टॉक है। कुछ चीज़ें इसमें आफ्टर मार्केट हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा। जैसे कि ये देखिए आप, ये छोटा सा जो गार्ड लगा हुआ है ये आफ्टर मार्केट है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। मतलब इसके डिज़ाइन को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया है, मतलब डिज़ाइन पूरी दिख रही है। बाकी ये जो फेयरिंग में कर्व्स दिए हैं ना भाई, लाजवाब लग रहे हैं। पहले तो मुझे लगता था कि ये CBR थोड़ी छोटी लगेगी, लेकिन अगर साइड से हम इसे देखते हैं तो कर्व्स की वजह से काफ़ी ज़्यादा उभरी हुई लग रही है और बल्कि लुक आ रहा है। बट अगर हम इसे फ्रंट से देखें तो शायद आप लोगों को थोड़ी सी छोटी फील हो कि बाइक थोड़ी सी छोटी है, बट साइड से काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है और छोटी होने की वजह से, लाइट वेट होने की वजह से ही ये स्पीड पकड़ती है बहुत तगड़े से। इसका वेट है 201 किलो। कुछ ऐसी चीज़ें हैं इस बाइक में जो दूसरी बाइक में आपको देखने को नहीं मिलेंगी। सबसे पहले वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखिए, जनरली जो पीछे का ब्रेक्स कैलिपर होता है, ये कैलिपर ऊपर होता है, बट इस बाइक में आपको ये नीचे मिलता है। सबसे पहली चीज़ ये डिफरेंट मुझे इस बाइक में नोटिस हुई जो मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरी एक चीज़ कि इसका ग्राउंड क्लियरेंस, यहाँ पर आप ग्राउंड क्लियरेंस देख सकते हो, इसकी वजह से कितना कम है, मतलब एक हाथ भर का ग्राउंड क्लियरेंस है। अगर ये पाँच उंगलियां हम रख दें तो उसके बाद कुछ नहीं है। तो जनरली रोड्स पे हमें ब्रेकर का खासकर ध्यान रखना पड़ेगा कि नीचे से ये टकरा ना जाए। ये दूसरी चीज़ है जो जनरली दूसरी बाइक्स में आपको देखने को नहीं मिलेगी। तीसरी एक ऐसी चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ जो किसी और बाइक में शायद ही आपको देखने को मिले, और वो है ये। ये एक्चुअली कार में आता है। मैंने देखा कि इसको घुमाएंगे जब हम, और घुमाते घुमाते ये आखिर है क्या, ये क्या दिया हुआ है। जनरली बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि ये क्या है, किसी को नहीं पता होगा, लेकिन जो लोग कार चलाते हैं उनके मन में स्ट्राइक कर गया होगा कि क्या है। अगर आपको तेल चेक करना है कि कितना है तो आप इससे चेक कर सकते हैं, मतलब मोबिल, इंजन ऑयल। तो ये भी सही चीज़ है, बिल्कुल यहाँ से आप चेक करके ईजिली जान सकते हैं कि कितना मोबिल बचा हुआ है। जनरली यहाँ पे इंडिकेटर दिया होता है, हम उससे देखते हैं, गाड़ी को सीधा करते हैं दूसरी बाइक्स में, फिर हमें पता चलता है कि कितना इंजन ऑयल है, सफिशेंट है या और टॉपअप करना है या रिफ़िल कराना है। बट इसमें आप यहाँ से देख के आराम से ईजी तरीके से जान सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं Honda की ब्रांडिंग टैंक पे आपको मिल जाती है। और जैसे टेनार में एक आता है छोटा सा, ये ऐसा, ये डिज़ाइन ये इन्होंने यहाँ भी दे रखा है। यहाँ पे फ़ोन वगैरह आराम से टिक सकता है वैसे तो, लेकिन ये फ़ोन पर्पज़ के लिए है नहीं, आप जुगाड़ू हैं तो फ़ोन वगैरह टिका सकते हैं। बाकी गाइस, जैसा कि मैंने कीलेस फीचर आपको बताया, ये अगला फीचर है इसका जो किसी और बाइक में जनरली आपको इस साइड शायद ही देखने को मिलता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका गियर लीवर। ये गियर लीवर S1000 की तरह ही है, तो मैं जल्दी समझ गया। इसको यहाँ से निकाल के यहाँ लगा देंगे तो गियर एकदम रेस ट्रैक की तरह भी आप कर सकते हैं। अभी एक नीचे बाकी ऊपर है, इसको यहाँ से निकाल के यहाँ लगाएंगे तो एक ऊपर बाकी सारे नीचे लगने लगेंगे। सो, बिल्कुल जैसे रेस ट्रैक पे जाते हैं तो उसके लिए होता है ये। और क्विक शिफ्टर, ऑटो ब्लिपर।
Slipper clutch, ride by wire facility, ये सारी चीज़ें तो आपको मिलती ही मिलती हैं, because litre class में ऑलमोस्ट ये सारी चीज़ें तो आपको देते ही देते हैं। ये जितनी बार देखता हूँ मैं स्पेक्स भूल जाता हूँ, बाइक को देखने लगता हूँ। स्प्लिट सीट्स मिल जाती हैं, 16.1 लीटर का फ्यूल टैंक इसमें आपको मिलता है। टायर की बात करें तो फ्रंट में आपको 120 सेक्शन का टायर मिल जाता है और रियर में बात करें तो आपको जी हाँ 200 सेक्शन का टायर इस बाइक में देखने को मिलता है। जनरली 190 सेक्शन का बाइक लीटर क्लास बाइकों में देखने को मिलता है। बट टू हो गई, डुकाती हो गई, CBR हो गई, इन बाइकों में आपको 200 सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। पीछे से अगर हम देखें तो टेल टाइडीज़ का चेंज हुआ, ये स्टॉक नहीं है। बाकी रियर जो लाइट है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी गाइज ब्रेक्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एडजस्टेबल हैं लीवर सारे, इधर वाला लीवर एडजस्टेबल नहीं है, काफ़ी पुरानी बाइक है तो उस टाइम एडजस्टेबल नहीं आता होगा, बट इंडिया में अब तो आ ही नहीं रही। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि ये CBU यूनिट है। ये चीज़ कैसे पता चली हमें, ये देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो इंग्लिश में नहीं लिखा हुआ है, तो ये बाहर का मॉडल है, इंडिया में नहीं बनता है। ये बाहर से मंगाई हुई बाइक है और बाहर से बन के आई है, तो मतलब हम उम्मीद करते हैं कि इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, इसका जो मीटर है वो अनलॉक्ड होगा, 299 पे जाके रुकने वाला नहीं है। अब ये तो चलाने के बाद पता चलेगा कि बाहर भी ऐसे कोई नॉर्म्स ना आते रहे हों उस टाइम जब ये आई थी कि 299 पे जाके लॉक हो जाए। अदरवाइज़ मुझे तो उम्मीद है कि S thousand R R की ये धज्जियाँ उड़ा सकती है। सो गाइज़ इस बाइक के लिए अपन लखनऊ से दिल्ली ऐसे भागते हुए आए हैं ना, ऐसे भागते हुए आए हैं कि हमको ये चलानी है भाई, ये चलानी है मतलब चलानी है, क्योंकि हमने कभी नहीं चलाई है। और आपका भाई मत, मतलब इतना बाइक इंथुजियास्ट तो है कि जो चीज़ चला चुका है उसमें चलो ठीक है चल जाता है, लेकिन जो चीज़ अभी तक राइड नहीं करी है, हर इंसान का एक सपना होता है कि अपन डे बाय डे ऊपर बढ़े। वैसे ही बाइक्स में भी जब हम आर एस चलाते थे तो हमारे लिए ड्यूक 390 सुपर बाइक थी, जब हम ड्यूक 390 चलाए तो हमारी 600 सीसी बाइक बढ़िया बाइक हो गई। पहले निंजा 400 बढ़िया बाइक हो गई, एकदम तगड़ी भागती है। निंजा 400 चलाई तो हमें लगा कि 600 सीसी चलानी चाहिए, 600 सीसी चलाई तो वाह क्या पावर है। लेकिन जब 900 सीसी चला ली तो क्या पावर है, मतलब बात वही है, क्या पावर है, क्या पावर है, समझ रहे हो। उसके बाद जब हमने टेनार चलाई, क्या पावर है, ये दूसरी बाइक्स के लिए था गाइस। लेकिन जब हमने चलाई एस थाउजेंड आर आर, तो एस थाउजेंड आर आर के लिए हमें कैसा फील आया था पता है, आज भी वैसा ही फील आता है, क्या पावर है। वैसे ही इस बाइक के लिए फील आता है, भाई क्या पावर है, समझ रहे हो। तो इसीलिए अपन भागते हुए आए हैं भाई, और आज इस बाइक को फाइनली पहली बार राइड करने वाले हैं। एकदम लुक वगैरह चेंज भी कर दिया अपन ने। आज आज से पहले आपने मुझे इस लुक में नहीं देखा होगा कभी भी, और आज पूरा लुक चेंज करके आया हूँ, गेटअप चेंज करके आया हूँ, क्योंकि नई मतलब एक नया सपना पूरा होने वाला है, इसीलिए हमने अपना थोड़ा स्टाइल भी चेंज किया है। देख रहे हो एकदम एकदम मतलब एस्थेटिक बनता जा रहा हूँ, एकदम एस्थेटिक बन के आया हूँ ये बाइक राइड करने के लिए। तो चलो अभी इस बाइक को अपन राइड करेंगे और फिर बताएंगे आपको ये बाइक चलने में कैसी है, कैसा परफॉर्म कर रही है, मज़ा आ रहा है नहीं आ रहा है, सारी चीज़ें आपको बताएंगे।